नमस्कार जी, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का ABP Sports Live पर। ABPLIVE पर दोबारा आप सभी के साथ जुड़ गए हैं और आज शाम t20 world cup 2024 का सबसे बड़ा, सबसे बेहतरीन और ब्लॉकबस्टर मुकाबला खेला जाना है भारत और पाकिस्तान के बीच। ये मुकाबला न्यूयॉर्क के नए नवेले स्टेडियम में, नासाउ क्रिकेट इंटरनेशनल स्टेडियम में ये मुकाबला खेला जाएगा और उसी को लेकर आपके साथ दोबारा से आ गए हैं। मुकाबले पर बातचीत करेंगे, बड़े सारे समीकरण, पिच, वेदर, Rohit Sharma की चोट, रोहित और विराट की ओपनिंग, पाकिस्तान की हार, पाकिस्तान की गेंदबाजी, इतना सब कुछ है बात करने को। थोड़ा थोड़ा हर चीज पर बात करेंगे और देखेंगे कि आज जब दोनों टीमें भारत और पाकिस्तान भिड़ने वाली हैं पहली मर्तबा यूएसए के अंदर, तो कैसा रहने वाला है मुकाबला। सर सबसे पहले शुरू करते हैं सबसे कंसर्निंग चीज से, जो शायद इतनी बड़ी कंसर्न है नहीं, Rohit Sharma की चोट। जब पहले मैच में चोट लगी थी आयरलैंड के खिलाफ, उसके बारे, उसके बाद Rohit Sharma ने बता दिया था कि चोट ज्यादा कंसर्निंग नहीं, लेकिन जो प्रैक्टिस में चोट लग गई दोबारा से, वो शायद थोड़ी चिंता बढ़ा सकती है।
बिल्कुल, और ये आज ही हमने देखा जब नेट प्रैक्टिस हो रही थी तो खबर सामने निकल कर आई कि उनकी उंगली में थोड़ी सी चोट लगी है जब वो नेट प्रैक्टिस कर रहे थे। इससे पहले आयरलैंड वाला मैच आपको याद होगा, बाइसेप्स पे लगी थी उनके, तब वो वापस चले गए थे, रिस्क नहीं लेना चाहते थे क्योंकि बड़ा मैच है पाकिस्तान के खिलाफ।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन अब जो है ज़्यादा कंसर्निंग नहीं है, अभी भी वो कह रहे हैं ठीक है, प्रैक्टिस जारी रखी उन्होंने। लगभग तीन घंटे के आसपास जो है ट्रेनिंग सेशन हुआ, उसमें Virat Kohli भी थे, तमाम पूरी टीम मौजूद थी।
हम्म। हम्म।
उसके बाद कुछ देर उन्होंने फुटबॉल भी खेला, थोड़ी मस्ती भी करी। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि अब जो मैचेस होंगे वो सारे बड़े मैच हैं।
हम्म।
Pakistan team already under pressure है, लेकिन हम सब जानते हैं कि वर्ल्ड कप में अभी तक जो रिकॉर्ड्स रहे हैं वो एक टक्कर ज़रूर देती है पाकिस्तान टीम।
देखिए, हाँ, एक टक्कर जरूर देती है सर पाकिस्तान की टीम, और पाकिस्तान यूएसए से हार गई।
हम्म।
देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं कि उस दिन पाकिस्तान ने जो cricket खेला है वो शायद उनके लेवल का cricket नहीं खेला पाकिस्तान ने, और वो जो क्रिटिसिज्म हो रहा है कहीं ना कहीं सही भी है अगर आप ऐसा cricket खेलते हैं।
और मुझे लगता है कि शायद अभी वो इस हार से जाग गए होंगे, उनको पता लग गया होगा कि भाई वर्ल्ड कप है।
हाँ, वो जग गए होंगे। और आपको सर याद हो जब 2022 टी20 वर्ल्ड कप हुआ था, वहां पे भी जिम्बाब्वे से हारे थे ना, बट एट द एंड कहाँ पहुंची थी पाकिस्तान?
हम्म।
पहुंची थी ना वो आखिरी चरणों तक। तो अगेन पाकिस्तान टीम भले यूएसए से हार गई, वो बुरा cricket खेल के आए हैं, लेकिन अगेन जब भारत के खिलाफ उतरेंगे तो आप शायद उस चीज को भूल के छोड़ के आएंगे, और भारतीय टीम ये गलती नहीं करेगी कि पाकिस्तान को मतलब उस पिछली हार से जज करी और आज आप हल्के में ले लीजिए। लेकिन Rohit Sharma की चोट लगभग लगभग ठीक है, और लेकिन एक चीज है, Rohit Sharma की अगर चोट बड़ी हो जाती या बढ़ जाती तो सिर्फ इस मुकाबले के लिए नहीं बल्कि फिर पूरे टूर्नामेंट के लिए प्रॉब्लम हो सकती थी भारतीय टीम के लिए।
बिल्कुल, सबसे एक्सपीरियंस प्लेयर है आपके Rohit Sharma और Virat Kohli. और अब हम देख रहे हैं कि प्लेइंग इलेवन में बदलाव किया जा रहा है, नंबर तीन पर ऋषभ पंत आ रहे हैं।
हम्म। बदलाव है बिल्कुल। हम्म।
तो ऋषभ पंत को देखिए इतना एक्सपीरियंस नहीं है पाकिस्तान को फेस करने का जितना विराट और Rohit Sharma को है, तो इसलिए उन दोनों का, और अब कर भी दोनों ओपन रहे हैं, तो हमारे पास एक पॉजिटिव साइन ये है कि अगर चल गए तो बहुत अच्छा है, नेगेटिव ये है कि अगर आउट हो गए तो फिर क्या, क्योंकि नीचे वाले खिलाड़ी, क्योंकि जिस तरीके की अभी तक तो देखिए इस मैदान की पिच पर इतने सवाल उठ गए हैं कि आईसीसी वाले भी ये मान रहे हैं कि भाई हम जो एक्सपेक्ट कर रहे थे इस पिच से वैसा बिहेव ही नहीं कर रही है।
विराट और रोहित को है बिल्कुल। हम्म। तो फिर क्या, बिल्कुल उड़ गए, वैसे पिच नहीं है। बीसीसीआई ने भी नाराजगी जताई है।
हाँ, बीसीसीआई ने भी नाराज़गी जताई है, और सबसे बड़े क्रिटिक तो ना वो हैं माइकल वॉन इंग्लैंड के, वो तो कहते हैं कि अनफिट है, पूरी टूर्नामेंट के लिए अनफिट है।
वो तो खैर वो आ, आ, सोशल मीडिया पर प्लेटफॉर्म एक्स पर वो काफ़ी एक्टिव रहते हैं और वो तमाम चीज़ों पर बातचीत करते रहते हैं, और जब ऐसे आ, मतलब मसले आ जाएं तब तो फिर वो कुछ ज़्यादा उनकी कीबोर्ड की जो फ़ोन की कीबोर्ड है ज़्यादा चलने लगते हैं साहब के।
हाँ बिल्कुल।
खैर उन्होंने भी क्रिटिसाइज़ किया और देखिए कहीं ना कहीं पिच ने जैसा बिहेव किया सर ना, वो थोड़ा सा बात बनती भी है, क्योंकि हमने आयरलैंड के अगेंस्ट देखा पिच ने कैसा बिहेव किया। आ, फिर हमने पहले मैच में देखा जब जहां पर श्रीलंका और साउथ अफ्रीका थी,
और पहले तो ये था कि सौ रन से ज़्यादा बन ही नहीं रहे इस पिच में।
बने हैं, लेकिन बने हैं, अब बने हैं, अब बने हैं जाके।
हाँ, अब बने, अब बने, अब बने, रिसेंट में बने हैं।
हाँ, जो पिछला मुकाबला कनाडा वाला हुआ था, कनाडा ने बनाए हैं सौ रन से ज़्यादा और अपोजिशन ने भी जो उनके सामने टीम खेले थे उन्होंने भी बनाए हैं सौ रन से ज़्यादा, बन गए हैं।
हम्म हम्म। लेकिन इस बीच एक चीज़ और है कि भाई यहाँ पर पाकिस्तान के बाहर होने का खतरा भी पूरा है। मतलब जिस तरह से कनाडा जीत गया है तो हाँ।
पाकिस्तान के बाहर होने का खतरा पूरा है। हम्म, कनाडा जीत गया है, यूएसए ने एक जीत हासिल कर ली है, आप ऑलरेडी एक हार चुके हैं।
हम्म। हम्म।
अब भारत तो शायद यूएसए और कनाडा से नहीं हारेगी, हाँ, लेकिन यूएसए के कप्तान साहब मोनांक पटेल ने देखिए एक बड़ा कॉन्फिडेंट स्टेटमेंट दिया है और दे भी क्यों ना, पाकिस्तान जैसी टीम को हरा के आ रहे हैं, वो कॉन्फिडेंस होगा।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
लेकिन सर थोड़ा सा आगे बढ़ जाते हैं, मौसम क्या लगता है आज रात बारिश खलल डालने वाली है इस बड़े मुकाबले में या बच जाएगा?
और पहले भी हमने कई मर्तबा देखा जब दोनों टीमें भिड़ती है तो थोड़ा सा बारिशों का असर जो है, और न्यूयॉर्क में बारिश हुई है पहले, आपका वर्ल्ड कप, हाँ बिल्कुल।
यार एशिया कप नहीं होना चाहिए सर, एशिया कप में ना न्यूयॉर्क में बूंदाबांदी दो दिन से चल रही है, आज मुकाबला है, लेकिन कल और पिछले कल से पहले वाले दिन यानी परसों भी बारिश हुई थी, बूंदाबांदी लगातार चल रही है।
हम्म।
वेदर फॉरकास्ट की अपडेट हमने आपको हमने आपको कल ही दे दी थी चैनल पर, आपने देखा होगा। प्रिडिक्शंस हैं, हल्की फुल्की बारिश की है प्रिडिक्शंस, लेकिन अगर सर बारिश आ जाएगी ना मजा बिगड़ जाएगा।
बिल्कुल, मज़ा भी बिगड़ जाएगा और फिर किसी भी टीम पर भारी पड़ सकता है वो बारिश का आना किसी पे भी।
बिल्कुल
और जो तीन घंटे की जो प्रैक्टिस सेशन हुई है हमने देखी है, उसमें देखिए सबसे ज़्यादा जो फोकस रखा गया है वो अनइवन बाउंस जो तेज़ गेंदबाजों को मिल रहा है, क्योंकि आप मानिए ना मानिए गेंदबाजी अभी भी मैं कहूँगा कि पाकिस्तान की स्ट्रॉन्ग है।
बाउंस, बिल्कुल। हम्म
जो उनके तीन चार गेंदबाज हैं, हाँ, और हमेशा स्ट्रगल करती है टीम इंडिया।
देखिए एनी डे सर, वो एनी डे पाकिस्तान की गेंदबाजी बिल्कुल स्ट्रांग है,
हमने 2021 के अंदर देख लिया जो हुआ था, 2022 में भी हमने देखा कि किस तरह से Virat Kohli निकाल के ले गए, वो मैच हारा हुआ था इंडिया का, पांच आउट हो गए थे लगभग साठ सत्तर के आसपास, वहाँ से मैच बनाया उन्होंने।
निकाल के लेकर मैच।
तो वही चीज़ है, लेकिन जो दो हमारे प्लेयर हैं उनका चलना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए दोनों ने जम के प्रैक्टिस भी कर ली है और फास्ट बॉलर्स को उन्होंने फेस किया नेट प्रैक्टिस के अंदर।
बिल्कुल। और सर आपने जो बोला ना कि पाकिस्तान की जो गेंदबाजी अभी भी स्ट्रांग है, बिल्कुल उसमें कोई दो राय नहीं कि पाकिस्तान की गेंदबाजी स्ट्रांग नहीं है।
हम्म।
देखिए आप हारिस राउफ को चाहे जितनी मर्जी क्रिटिसाइज कर लो, उस खिलाड़ी के पास पेस अभी भी है, लाइन लेंथ नहीं है, मार पड़ रही है, लेकिन आपको क्या पता कि उस बड़े मैच में ही वो परफॉर्म कर जाएं। मोहम्मद आमिर यू टर्न लेके आए हैं, आपको मोहम्मद आमिर का वो सुपर ओवर जरूर याद होगा, लेकिन आपको उस उसी मैच से उन्नीसवां ओवर भी याद करना चाहिए जब मैच फंसा था।
हम्म।
मोहम्मद आमिर उन्नीसवें ओवर में मात्र छह रन खर्च करके गए थे अगेंस्ट यूएसए, तभी जाके वो मैच टाई भी हुआ।
हम्म।
वो पंद्रह रन जो हारिस राउफ के थे ना, अगर वो बारह दस रहे थे तो फिर तब तो पाकिस्तान मैच वहीं हार गया था। बट आपको क्रेडिट देना पड़ेगा उनके गेंदबाजों को।
बिल्कुल, और गलतियाँ गलतियां तो हुई उनसे, लेकिन मोहम्मद आमिर की गेंदबाजी अच्छी थी उस मैच के अंदर, शाहीन शाह की भी अच्छी गेंदबाजी थी और वो एक कंसर्न हो सकता है टीम इंडिया के लिए।
शाहीन शाह अफरीदी की भी गेंदबाजी अच्छी थी, बिल्कुल।
आप हल्के में तो देखिए बिल्कुल नहीं ले सकते, भले ही आप हम्म।
अच्छा सर एक चीज और है, आपने बोला हल्के में नहीं ले सकते, अब हल्के में और नहीं ले सकते। बारिश वाला कंडीशन, अगर ओवरकास्ट कंडीशंस है, पिच ऑलरेडी तेज गेंदबाजों को इतनी मदद कर रही है, ऐसे में अगर पाकिस्तानी गेंदबाज वहां पर अगर कहर ढा गए तो मुश्किल हो जाएगी भारतीय बल्लेबाजों के लिए।
हम्म। बिल्कुल, और देखिए बैटिंग ऑब्वियसली इंडिया की स्ट्रांग मानी जाती है, लेकिन हमने देखा हमेशा से परेशानी में डाला है पाकिस्तान के गेंदबाजों ने।
बिल्कुल
और इस बार जो मैचेस हो रहे हैं उसमें स्पिनर का ज़्यादा कंसर्न नहीं है, तेज़ गेंदबाजों का ज़्यादा कंसर्न नज़र आ रहा है।
तेज गेंदबाजियों का बहुत ज्यादा रहा, रोल बढ़ जा रहा है।
और इसी वजह से, और हमेशा हमने देखा रोहित स्ट्रगल करते हैं, विराट भी थोड़ा सा समय लेते हैं, तो वो हाँ और हमारे ये दो बैट्समैन ही हैं, क्योंकि जिस तरीके की पिच है ना, ये दो बैट्समैन सबसे ज़्यादा सक्षम है यहाँ पे रन बनाने के लिए।
हम्म लेफ्ट आर्म पेसर्स परेशान देखिए करते हैं रन बनाने के लिए, बिल्कुल।
यहाँ पर आप तेज़ी से आप, आप लप्पा शॉट नहीं चला सकते, वो आपका विकेट चला जाएगा।
हम्म आपको प्रॉपर cricket खेलनी पड़ेगी इस मैदान पर।
हम्म जैसे आप देखिए अभी अफगानिस्तान ने कितना बढ़िया खेला, जो न्यूजीलैंड के खिलाफ कल मैच हुआ उसमें बहुत बेहतर तरीके से उन्होंने पारी खेली।
बहुत बेहतर cricket, बहुत बेहतर cricket खेला।
आप सभी टीमें, मतलब छोटी टीमें भी अच्छा कर रही हैं, कनाडा बहुत अच्छा खेल के आई है। तो यहाँ पर इस पिच पर आपको आ, मतलब माइंडसेट, मतलब प्लान के अकॉर्डिंग उतरना पड़ेगा कि क्या आपका प्लान ए है और क्या प्लान बी है।
हम्म
अगर प्लान ए सफल नहीं हुआ तो प्लान बी हमारा तैयार है।
बी है।
जी।
देखिए, अगर प्लान के साथ आप नहीं आते हो और अगर आपके पास वो कई सारे मल्टीपल ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है, अगर plan A, plan B, plan C नहीं है ना, आप सिर्फ एक ही आप सोच के साथ उतरे हो कि हमारी यही इंटेंट है, यही हमारी प्लानिंग है and will be sticking to that, फिर शायद वो प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि आपको नहीं पता ना फिर गेम सिचुएशन कैसी है। आपने कंडीशंस में अपने आप को अकोमोडेट करने की, अकोमोडाइज करने की कोशिश करी है। देखिए पाकिस्तान टीम के लिए बहुत मुश्किल है, क्योंकि एटलीस्ट भारत ने यहाँ पर मैचेस खेले हैं, भारत ने यहाँ पर प्रैक्टिस गेम खेला है, भारत ने यहाँ पर आयरलैंड के अगेंस्ट मैच खेला, बट पाकिस्तान ने नहीं खेला ना। अब पाकिस्तान को यहाँ पर कंडीशंस में अकोमोडेट करने में, अडॉप्ट करने में मुश्किल होगी, बट अगेन शायद आप जब मैच डे पे जाते हो तो आप इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा साइड रखते हो, आप गेम के लिए जाते हो, आप अपनी स्किल्स पे भरोसा दिखाते हो और फिर वहां पर उस बेसिस पर गेम खेलते हो। तो अगेन दोनों टीमों के लिए आसान नहीं है, दोनों टीमों के लिए बहुत मुश्किल भी नहीं है। जो बेहतर cricket खेलेगा, जो अपनी प्लानिंग को एग्जीक्यूट करेगा, देखिए प्लानिंग तो सभी टीमें करके आती हैं, बट वही है ना कि on a given day execution किस टीम का कितना बेहतर है। अगर आपने एग्जीक्यूशन सही से कर दिया तो फिर मैच आपके हिस्से आ सकता है। लेकिन सर एक चीज, पाकिस्तान की बल्लेबाजी एक बड़ा कंसर्न है पाकिस्तान के लिए एनी डे। अगर आप देखिए गेंदबाजी बॉलिंग हैवी साइड है, लेकिन बॉलिंग हैवी साइड ने उस दिन शायद मैच आपको गंवा दिया आपके हाथ से, लेकिन बल्लेबाजी जो पाकिस्तान की है सर वो बहुत प्रॉब्लमेटिक है मेरे हिसाब से। साइम अयूब चल नहीं रहे, आजम खान से आप बल्लेबाजी करा रहे हो, आप वो देख रहे हो कि मतलब थोड़ा सा बियॉन्ड cricket भी चीज़ों में इन्वॉल्व हो जा रहे हैं, आपका विकेट गिर गया, आप जा रहे हो, आप इन्वॉल्व हो जा रहे हो थोड़ा सा टसल में, जो भाई आप जाओगे फैंस आपको बोलेंगे, तमाम लोग हैं, तमाम बातें होंगी, इसका मतलब ये नहीं आप रिवर्ट कर दो, आप लौट के आ जाओ।
बिल्कुल, और
आप इंटरनेशनल टूर्नामेंट खेल रहे हो, आप प्राइवेट टूर्नामेंट में हो, इतनी बड़ी बात, मतलब इतने बड़े स्ट्रेचर के खिलाड़ी हो इंटरनेशनल टूर्नामेंट, और फिर आप जाके वहां बात करो, शायद ये शोभा भी नहीं देता उन जैसे खिलाड़ी को। और आजम खान से रन निकल रहे, बाबर आजम की पारी की कितनी क्रिटिसिज्म हुई उस दिन आपने ये भी देखा। मोहम्मद रिजवान अगेन वो बल्ला खामोशी है। इफ्तिकार अहमद से जो चीज़ की डिमांड की जाती है वो आ नहीं रहा। फखर जमान एकमात्र बल्लेबाज जो तेज खेल सकता है, लेकिन फिर आप उसको ऑप्शन ही नहीं दे रहे हो खेलने का। स्कोप कब खेलें फखर जमान तेज, आपने उनको ओपनिंग से नंबर चार पे ला दिया, कहाँ खेलेंगे वो तेज, कहाँ आपके लिए पारी बनाएंगे?
बिल्कुल, देखिए एक तो खिलाड़ी को तेज़ खेलना ही पड़ेगा, अगर आप दोनों स्लो खेलेंगे तो फिर आपके जो नीचे वाले बल्लेबाज हैं उन पर प्रेशर बनेगा। तो वही चीज़ है, बाबर आजम का जो स्लो रन रेट वाला इनिंग्स था ओडीआई वाला, वो कहीं ना कहीं भारी पड़ गया उनके ऊपर, तो वो उनको देखना पड़ेगा कि भाई रन्स भी आपको बोर्ड पे लगाने पड़ेंगे।
बिल्कुल।
पिछली बार हमने देखा था 2022 में क्या हुआ था, रन्स बोर्ड पे लगे हुए थे पाकिस्तान के 160 समथिंग थे, तो वहाँ पर वो चैलेंजिंग रहा टीम इंडिया के लिए कि शाहीन शाह जो है अर्ली ब्रेक थ्रू दिलाते हैं, मोहम्मद आमिर अर्ली ब्रेक थ्रू दिलाते हैं।
हम्म हम्म हम्म। दिलाते हैं,
और इसी वजह से देखिए Virat Kohli पे भी तो चर्चा हो रही है ना, विराट आए हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, और जिस तरह की ड्रॉप इन पिचेस की बात की जा रही है, एक अलग से पिचेस जो है मंगवा के प्रैक्टिस सेशन में उन्होंने तैयारी कराई है।
मंगवा के लाइए, बिल्कुल। हम्म
और वहाँ पर मैंने सुना कि साउथ अफ्रीका के गेंदबाज भी तैयारी कर रहे थे साथ में, उनके भी अच्छी गेंदबाजी, क्योंकि जिस तरह की गेंदबाज है उनके पास वो भी अच्छा बाउंस डालते हैं।
हम्म।
तो वो इंडिया इंडिया को ये कंसर्निंग होगा कि भाई हमें जो पाकिस्तान के लेफ्ट आर्म तेज़ गेंदबाज है उनके लिए हमें बेसिकली तैयार रहना है, उनके लिए किस तरीके से गेम प्लान तैयार करना है, क्योंकि वो इंडिया को कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द समेटे, अच्छी बैटिंग जो है।
कैसे टैकल करना है उनको। अच्छा देखिए, पाकिस्तान के लेफ्ट आर्म पेसर जरूरी कोशिश करेंगे कि भारतीय बल्लेबाजी को जल्दी से जल्दी समेटा जाए, लेकिन पाकिस्तान को भी कहीं ना कहीं अपनी बल्लेबाजी से चिंता होगी, क्योंकि भारतीय पेसर्स को भी फेस करना यानी आसान नहीं।
हम्म, बिल्कुल,
अर्शदीप हम देख रहे हैं कि इस लय में चल रहे हैं, मोहम्मद सिराज की लय लगभग लगभग वापस आ चुकी है। एंड अगेन जसप्रीत बुमराह क्या कहने हैं, कुलदीप आ जाएंगे पाकिस्तान के अगेंस्ट, हार्दिक पांड्या अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, तो और पाकिस्तान की बल्लेबाजी जब ऐसे फॉर्म से गुजर रही है तो फिर शायद भारतीय गेंदबाजों को भी फेस करना उनके लिए मुश्किल होगा, खासतौर से इस पिच पर।
और I think कुलदीप भी वापस आ ही जाएंगे।
और जैसी बल्लेबाजी है आप, तो अगर आप मतलब अच्छे खासे रन बोर्ड पर नहीं लगाते हो, एटलीस्ट 130 मिनिमम, 120 मिनिमम, तो फिर आपके लिए गेंदबाजों के पास लड़ाई करने के लिए भी तो नहीं है ना। फिर लड़ाई तभी होगी जब कुछ एकदम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कर जाए, हैट्रिक लेके चले जाए, मोहम्मद आमिर, शाहीन शाह अफरीदी दो दो विकेट चटका ले जाएं पावर प्लेज में, तब जाके आपके लिए कुछ हो पाएगा। अदरवाइज फिर आप वही एक्सपेक्ट करो कि मतलब भारतीय बल्लेबाज गलती करें तो आप मैच जीतिए।
और दूसरी बात ये भी है ना कि ये हाई वोल्टेज प्रेशर गेम है वर्ल्ड कप का, जिसमें आप बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकते कि पाकिस्तान आपको हराए।
बिल्कुल
इंडिया की पूरी जो जनता है, तमाम फैंस जो हैं, तो ये जो मुकाबला है हाई वोल्टेज गेम है जो शाम को शुरू होगा, और इसके लिए सभी लोग जो हैं टीवी स्क्रीन्स पर गड़े रहेंगे, कुछ डिजिटल डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर भी देखेंगे इस मैच को। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये सिर्फ मैच नहीं है, ये मैच से बढ़कर है।
बिल्कुल, इमोशंस हो जाते हैं ना दोनों कंट्रीज के लिए,
हाँ, और देखिए अब तो आप देखिए ना, सिर्फ साल में एक बार ही आईसीसी इवेंट पे ही टकराती हैं दोनों टीमें, पहले होते थे सीरीज वगैरह, उसके बाद हाँ, तो अब एशिया कप हो गया, वर्ल्ड कप हो गया, और अब अब मुलाकात हो रही है।
टकराती हैं जी बिल्कुल। अब तो बायलैटरल कई सालों से हुई नहीं, हर साल एक आईसीसी टूर्नामेंट में या एसीसी टूर्नामेंट्स में दोनों टीमें भिड़ जाती हैं।
हाँ,
और खैर इस साल का तो सबसे बड़ा हाई वोल्टेज मुकाबला दोनों टीमों के सामने आज शाम आ, दोनों टीमें भिड़ेंगी एक दूसरे से।
तो वो चीज़ है।
टी20 world cup 2024 कंडीशंस बिल्कुल अलग हैं, बिल्कुल डिफरेंट हैं। जो नॉर्मल कंडीशंस में दोनों टीमें भिड़ती आई हैं, शायद इस बार मैच वैसी कंडीशंस में नहीं है, या इस बार मैच वहां है जहां आपने पहले शायद बहुत cricket नहीं खेला, उस पिच पर है जिस पिच पर खेलने का एक्सपीरियंस आपके पास ज़्यादा नहीं।
इवन दोनों ही टीमों ने ज़्यादा नहीं खेला है स्टेडियम के अंदर।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
और दूसरी बात ये भी है, देखिए हम ज़्यादातर हमेशा हम बात करते हैं विराट और Rohit Sharma की, आ, मैं मेरे को लगता है फिर से जो हमारा मिडल ऑर्डर है ना वो कल चेक होने वाला है।
देखिए हार्दिक पांड्या भी सर पाकिस्तान के अगेंस्ट बड़ा अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं।
शिवम दुबे, हार्दिक पांड्या, ऋषभ पंत, सूर्य कुमार यादव भी पिछले मैच में फ्लॉप रहे थे, उनका रन बनाना ज़रूरी है, तो वो चलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखिए हमने आईपीएल में बड़ा एग्जाम्पल देखा, विराट के रन आए लेकिन ट्रॉफी तो नहीं जिता पाए ना।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म। तो एक खिलाड़ी के ऊपर डिपेंडेंसी नहीं हो सकती, एक दो खिलाड़ी आपको मैच नहीं जिताएंगे, आपके 11 के 11 खिलाड़ी मैच आपको जिताएंगे।
पूरी टीम गेम है, पूरी टीम गेम है। हम्म, वही चीज़ है।
और सर हार्दिक पांड्या, आपने देखा होगा हार्दिक पांड्या का भी बल्ला पाकिस्तान के अगेंस्ट चलता है, तो हार्दिक पांड्या से भी उम्मीदें होंगी। और दूसरी ओर पाकिस्तान चाहेगी कि जैसी गेंदबाजी है थोड़ा सा उसको और इंप्रूव किया जाए, पैनिक ना करें। जो पिछले मुकाबले में अगेंस्ट यूएसए आप पैनिक कर गए, अब आपके सामने इंडिया होगी तो उसकी थोड़ा सा जो स्ट्रेंथ है वो और बढ़ सकती है, क्योंकि आपके लिए एक बड़ा टफ मुकाबला है।
और वही मेरे को अच्छी चीज़ ये लगी पिछले मैच में देखी कि हमारे ऋषभ पंत रन बना रहे हैं, हार्दिक पांड्या रन बना रहे हैं और नीचे जो है रविंद्र जडेजा और दुबे से भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि वो कुछ अच्छे रन बना के जाएं।
रन बना रहे हैं। हम्म।
तो ऐसा नहीं है कि विराट और रोहित आउट हो गए तो हमारी टीम जो है एकदम से घबरा जाएगी।
ऐसा नहीं है, बिल्कुल हमारे पास बल्लेबाजी है, बल्लेबाजी में डेप्थ है।
हाँ, वो चीज़ बिल्कुल।
पिछली बार तो अक्षर पटेल भी थे।
और शायद मुझे लगता है एक बार फिर वो एक्स्ट्रा बैट्समैन वाला टीम इंडिया ज़रूर रखेगा, क्योंकि पाकिस्तान के खिलाफ गेम है, आप एक बैट बैट्समैन एक्स्ट्रा ज़रूर रखें।
देखिए
अब तो गेंदबाजी भी कर लेते हैं शिवम दुबे, हार्दिक पांड्या।
हाँ देखिए वो गेंदबाजी भी कर लेते हैं, और अगर अक्षर को हटा के कुलदीप को आप ले आओगे ना, Kuldeep is also very strong with the bat, और कुलदीप ने बताया कि मैंने अपनी बल्लेबाजी पर काम किया है, तो अगेन कुलदीप को भी आप लाओगे तो ऐसा नहीं कि फिर आपकी बल्लेबाजी में वो कुशनिंग नहीं है, वो डेप्थ नहीं है, वो है।
हम्म हम्म हम्म। और इवन देखिए अक्षर को हटाना भी आसान नहीं होगा क्योंकि रविंद्र जडेजा से बेहतर परफॉर्मेंस उनके रहे हैं टी ट्वेंटी के अंदर, तो वो चीज़ है।
बेहतर परफॉर्मेंस करके गए हैं, बिल्कुल बिल्कुल।
हालांकि रिकॉर्ड स्टैट्स को उठा के देखें तो एक ही बार पाकिस्तान ने हराया इंडिया को 2021 के अंदर, जब बैक टू बैक मैच हारे थे पाकिस्तान, फिर न्यूजीलैंड से फिर बाहर हो गए थे।
दस विकेटों से।
लेकिन उसके अलावा टीम इंडिया का रिकॉर्ड बहुत शानदार है पाकिस्तान के खिलाफ। तो आज जो मुकाबला है उसमें दोनों तरफ से फैंस दिखेंगे। पिछले वाले मैच में तो मैच में हमने देखा था कि आयरलैंड के फैंस कम थे, अब पाकिस्तान सपोर्टर्स भी पहुंचेंगे, इंडियन फैंस भी आ गए हैं मैच देखने के लिए।
बहुत बहुत
और न्यूयॉर्क है, नई सिटी है, तो अलग क्रेज़ है, मतलब लोग इतनी महंगी महंगी टिकटें बिकी हैं इस मैच के लिए।
बिल्कुल। और पार्किंग इतनी महंगी है सर, 1200 डॉलर्स की पार्किंग हमें सुनने को मिली थी जो पहला मुकाबला, तो 1200 डॉलर अगर आप रुपीस में कन्वर्ट करिए कितना हुआ, एक लाख रुपए के आसपास की कुछ अमाउंट हुई।
हाँ, तो हम्म बिल्कुल, और देखिए और उनकी इकॉनमी भी बेहतर होती है इस मैच से, आईसीसी को कितना फ़ायदा पहुंचता है, तो हर एक चीज़ में मतलब फ़ायदा ही फ़ायदा है और अच्छा मैच देखने को मिले, फैंस यही उम्मीद करेंगे आज।
वो सब कुछ, वो तो खैर एक अलग पर्सपेक्टिव है, वो सब कुछ बेहतर है। हम्म। और बारिश सर, बारिश आज हम सभी चाहते हैं, आज शाम जब भारत और पाकिस्तान की टीमें भिड़े तो बारिश आज खलल ना डाले, क्योंकि अगर बारिश आ जाती है तो मैच का मजा बिगड़ जाता है।
हम्म।
तो ये थी जी हमारी बातचीत। ABP Sports Live और ABPLIVE को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि स्पोर्ट्स से जुड़ी और टी20 वर्ल्ड कप से जुड़ी तमाम अपडेट्स और खबरें आपको इस चैनल पर देखने को मिलेंगी, पैकेजेस, वीडियोस, लाइव, हर चीज़ के माध्यम से। तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। अगर आपको ये बातचीत पसंद भी आई हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट्स करके अपने थॉट्स भी हमारे साथ जरूर साझा करिएगा।